नमस्कार साथियों, अभी हमारे साथ में कटिहार के वरिष्ठ अधिवक्ता, विद्वान अधिवक्ता संजय सिंह मौजूद हैं। चलिए आइए उनसे मैं मिलाता हूं आपको। ये हैं कटिहार के वरिष्ठ अधिवक्ता, जाने माने विद्वान अधिवक्ता हैं। सर से हमारा सर से हमारा सवाल है, सर से मिलाते हैं आपको। सर, सबसे पहले हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, कटिहार में सर जो मेरा सवाल है सर, चुनावी माहौल पे मेरा सवाल होगा सर आपसे, और आपका जो विश्लेषण रहता है बहुत सटीक रहता है सर, और लोग सुनना भी पसंद करते हैं। बताइए सर।
देखिए, कटिहार के मतदाताओं को हम लोग धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने शांतिपूर्ण तरीके से जो है मतदान किया और ऐसा मतदान किया कि जो लोग उसके रियल हकदार हैं उनके पक्ष में मतदान किया है। ये रिजल्ट आएगा तो आपको एकदम बिल्कुल लगेगा कि स्थानीय मुद्दे को लेकर यहाँ के नागरिकों ने, मतदाताओं ने चुनाव में अपना मतदान किया है।
अच्छा, क्या लग रहा है सर, कुछ लोगों का कहना है कि इस बार जो है दुलाल चंद गोस्वामी, कुछ लोग कहते हैं सर कि वह कहीं ना कहीं इस कटिहार सीट से हार रहे हैं और यहाँ से सर हाथ छाप के जो उम्मीदवार हैं तारिक अनवर जीत रहे हैं, ऐसा कुछ लोगों का कहना है। और क्या कुछ लग रहा है सर आपको?
देखिए, हम तो बस इतना ही सा एक गाना का बोल है, कहीं कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, छोड़ो बेकार की बातों में कहीं बीत न जाए ना वाली बात है। कुछ लोग कुछ तरह से, हर लोग अपने अपने तरह से एनालिसिस करते हैं। जहां आप देखिए, एक्चुअली हुआ क्या है कि यहाँ पे वो सर्वविदित था, पहले से ही ये सभी लोगों को जानकारी थी कि जो माई समीकरण है वो अलग वोट कास्ट करेगा और अदर लोग जो है अलग वोट कास्ट करेंगे, उनका अपना अलग मुद्दा है। तो जहाँ जहाँ उनकी बहुलता है और उससे वो एनालिसिस करते हैं कि उनकी जीत होगी। जहाँ पे अदर कास्ट के लोग हैं वो वो लोग अपना एनालिसिस करते हैं कि जदयू उम्मीदवार की जीत होगी। तो ये सभी लोग अपने अपने स्तर से गणित बैठा रहे हैं। लेकिन जो वोट का जो जो कास्टिंग हुआ है वो मुख्य रूप से वही हुआ है कि एक वोट की जो पोलराइजेशन है मुसलमान और यादवों की वोट की, वो वोट एक तरफा गिरा है, इससे कोई इनकार नहीं किया जा सकता है।
सहनी का, मुकेश सहनी आने से कोई फर्क पड़ेगा क्या?
देखिए, मुकेश सहनी कोई मैटर ही नहीं है हिंदुस्तान का, बिहार में कोई मैटर नहीं है मुकेश सहनी। मुकेश सहनी अपने चुनाव लड़ते हैं और दो दो जगह से चुनाव लड़ते हैं और हार जाते हैं। वो सर सिर्फ सन ऑफ मलाह की बात करते हैं कि वो आदमी सन ऑफ मलाह की बात करता है और ख़ुद वो सन ऑफ मलाह हो नहीं पाता है। तो हमारा कहना है कि मुकेश सहनी कोई मुद्दा ही नहीं है और मुकेश सहनी की पाँव जहाँ जहाँ गई उनका सर्वनाश हुआ है। तो मान के चलिए कि मुकेश सहनी जी अपने हिसाब से चुनाव लड़ते हैं। हम लोग कई दफ़ा मुकेश सहनी से मिले हैं, उनका काम है टिकट को बेचना, उनका काम है लोगों को जो है वोट में बार्गेनिंग करना। तो ऐसा कुछ राजनीति कोई कोई राजनीतिक मुद्दा ही नहीं है।
यही ना, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है आपका कहना है। अच्छा, एक और बताते हैं, मुख्यमंत्री जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं लालू प्रसाद यादव जी, उनका कहना हुआ इस बार जो है मोदी जी का रथ रोक देंगे, ठीक है। और और नीतीश जी के बारे में कह दिए वो तो पलटू राम है, वही संज्ञान दे दिए। और उनका एक और कहना है, वो चुनावी सभा गए थे, मोदी जी भी सामने थे, देश के जो प्रधानमंत्री हैं, मंच से सीधा भाषण उन्होंने दिया, वायरल हो गया सर, चार हज़ार सांसद से इस बार उसको भेजेंगे। इसको आप सर कैसे देखते हैं?
देखिए, पहली नंबर बात की लालू प्रसाद जी की जो राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में उनकी राजनीति थी, तो लालू जी के समय का समय अलग था, बाद में समय बदला और उस समय के अनुकूल आज की राजनीति है। दूसरी नंबर बात की जहाँ तक कहते हैं कि रथ रोकना, तो ये कोई रथ नहीं है, ये महासागर है और इस महासागर का ज्वार भाटा को रोकना किसी के बस की चीज़ नहीं है। रही बात की पलटू राम, तो नीतीश जी नमक हैं, जिस सब्जी में पड़ते हैं वो सब्जी जो है स्वादिष्ट हो जाता है। नीतीश जी मसाला है, जिस सब्जी में पड़ा वो मसालेदार वो जायका हो जाता है। तो नीतीश जी पलटू राम जब उनके साथ दो दो बार गए तो नीतीश जी सही थे, जब भाजपा के साथ आए तो पलटू राम हो गए। तो पलटू राम कहना राजनीति में वो इसलिए गए थे कि नीतीश जी का जो राजनीतिक जो छवि रही है और उनका जो समाज के प्रति जो उनकी जवाबदेही रही है, उन्होंने बखूबी निभाया। जहाँ भी कहीं खामी लगता है तो नीतीश जी जाते हैं और इसमें कौन बड़ी बात है भाई राजनीति में। अब कोई
सर इसमें आपको रोकेंगे, कुछ लोग कहते हैं बड़ी आप तारीफ करते हैं नीतीश कुमार का, क्या आपको लगता है कि आप जदयू में शामिल हो रहे हैं क्या?
देखिए नहीं, देखिए हम जदयू और राजद और भाजपा की बात नहीं करते हैं, हम बात करते हैं कि समाज में नीतीश जी की जो छवि है, नीतीश पर आज तक किसी तरह की कोई भ्रष्टाचार के आरोप नहीं लगे हैं, नीतीश जी के ऊपर कोई आरोप प्रत्यारोप नहीं है, नीतीश जी के ऊपर किसी तरह से गंदी ओछी राजनीति के आरोप नहीं है, नीतीश जी के ऊपर किसी जाति विशेष का कोई आरोप नहीं है, नीतीश जी के ऊपर किसी महिलाओं को प्रताड़ित करने का आरोप नहीं है, नीतीश जी के ऊपर जो भी एक सुशासन का जो एक ठप्पा लगा हुआ है, आज वो सुशासन बाबू के नाम से पूरे हिंदुस्तान में जाने जाते हैं।
लोग कहते हैं सर।
आज तक बताइए कि किसी हिंदुस्तान के किसी मुख्यमंत्री को सुशासन बाबू के नाम से जाना जाता है? आज तक हिंदुस्तान की राजनीति में कहीं ऐसा नहीं हुआ कि सुशासन बाबू के नाम से कोई राजनीति में कोई नेता मुख्यमंत्री के तौर पर जाना जाता है, लेकिन नीतीश जी के ऊपर विगत बीस वर्षों से सुशासन बाबू के नाम का ठप्पा लगा हुआ है और नीतीश जी जो काम करते हैं डंके की चोट पर काम करते हैं, इसलिए नीतीश जी का हम कोई पक्ष नहीं करते हैं कि नहीं मैं कोई जदयू के कार्यकर्ता होने के नाते या किसी व्यक्ति विशेष के साथ जुड़ने के नाते।
कटिहार में एक चर्चा चर्चा है सर, बहुत आप नीतीश कुमार का तारीफ करते हैं, कुछ लोग कहते हैं कटिहार से आप विधायक की दावेदारी में पेश करेंगे, चुनाव लड़ेंगे, क्या क्या कुछ लगता है आपको बताइए?
देखिए, दावेदारी पहला काम है, हमने पहले भी आपसे कहा है, आपने कई बार इंटरव्यू लिया, उसमें कहा कि मेरा जो कार्य है वो कार्य समाज सेवा का है, समाज सेवा करते हैं, करते रहे हैं, करते रहेंगे। और इसी में देखिए आपकी तकदीर में जहाँ लिखा होगा, अगर लगा, अगर यहाँ की जनता चाहिए, हमारे मुकद्दर में ये होगा कि यहाँ की जनता की सेवा करना, तो मिलेगा तो देखा जाएगा आगे की तरफ। हमारा ऐसा कोई ये नहीं है कि कोई आदमी अगर ये सोचकर राजनीति करता है कि मुझे विधायक ही बनना है, विधान परिषद का सदस्य बनना है, एमपी बनना है, तो हमको लगता है कि ये सब ओछी बातें हैं और इन सब बातों से अलग हट कर सोचना चाहिए। अरे भाई, विधायक का एक ही पद होता है ज़िले में, एक कंस्टिट्यूएंसी में, एक ज़िले में एमपी का एक ही पद होता है, तो जिनके तकदीर में है, मुकद्दर में है, उनको मिलेगा। जिनको ऊपर वाले ईश्वर अल्लाह ताला जिसको हम लोग कहते हैं कि भाई जिनके मुकद्दर में कहेंगे कि भाई सेवा का मौका हमें मिलेगा तो हम करेंगे, किसी और को मिलेगा तो कोई और करेगा। लेकिन हमारा मुख्य उद्देश्य समाज में सेवा करना, समाज का अच्छे ढंग से सेवा करना, समाज में ऐसे लोगों को जो देखिए जो अच्छा काम करता है उसको हर हमेशा प्रोत्साहित करना चाहिए। अब मुख्य आपने चार हज़ार की बात कर दी, स्लिप ऑफ टंग हमने कई कई दफ़ा कहा कि एक उम्र के पड़ाव पर आदमी में एक बातें आती है कि कभी कभी स्लिप ऑफ टंग होता है। अगर मान लेते चार सौ के जगह पे चार हज़ार कह दिया उन्होंने, बाद में अपनी गलती सुधारी कि नहीं नहीं भाई अरे चार सौ का है तो चार सौ, अब इसके लिए अब इसको मुद्दा बना देना तो हमको लगता है कि ये विपक्ष का या उनके जो प्रतिद्वंदी का वो चेहरा कहते हैं।
और एक मुद्दा कटिहार में बन गया है ना सर, कटिहार के जो मेडिकल कॉलेज के डायरेक्टर हैं अशफाक करीम, पहले थे वो राजद में, ठीक है, पूरा रोड शो चला, तुरंत उसके बाद जदयू में जाके अब पैर छू के प्रणाम करने का वीडियो वायरल हो रहा है, फ़ोटो वायरल हो रहा है, क्या कहिएगा?
अब तो अब देखिए देखिए अभी अभी देखिए अशफाक करीम जी समाज सेवी आदमी हैं, अच्छे आदमी हैं, बड़े आदमी हैं और उनका अपना एक राजनीतिक करियर है और वो अपने हिसाब से राजनीति करते हैं। वो अपने राजनीति में जहाँ उचित समझते हैं वहाँ गए होंगे, लेकिन कुछ लोग उनके साथ जो है वो तो ऐसी ऐसी बातों को कह रहे हैं जिससे कि लगता है या तो उनको अपने से संज्ञान लेना चाहिए। फेसबुक पर मीडिया में के माध्यम से जो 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 कहते हैं तो उनके सेहत के लिए वो ख़राब चीज़ है, क्योंकि अरे भैया चले चले हैं, जिस राह पे चले हैं, जिस इंसान के साथ चले हैं, उसके साथ वफादारी से रहिए। अब बेटो अच्छा, हम लोग के भोजपुरी में एक कहावत है कि बेटो अच्छा भतरो अच्छा केकर क्रिया खाई। अरे भाई किसी एक का तो क्रिया खाना ही पड़ेगा। आप जिधर हैं उधर रहिए और उसकी बात कीजिए और अच्छा यही होगा आपके लिए भी और उनके लिए भी। अशफाक करीम जी अच्छे हैं, अब, अब उनको टिकट नहीं मिला, फिर उन्होंने जो मुद्दा मुसलमानों का उठाया कि जो जातिगत जनगणना पर लालू जी, उनको देखिए लालू जी के राजनीति में हम लोग एक बात ज़रूर कहना चाहते हैं कि लालू जी एक समझदार लीडर थे और वो अच्छे से समाज में समझ कर वो काम करते थे। आप लालू जी के देखिए, लालू जी का हम लोग भी मुरीद रहे हैं, ऐसी बात नहीं कि लालू जी लालू जी के बारे में कहें। लालू जी की जो सबसे बड़ी खासियत रही है हिंदुस्तान के राजनीति के परिप्रेक्ष्य में, वो ये रही है कि लालू जी ने हिंदुस्तान के लोगों को मुँह में आवाज़ दिया, उस गरीब गुरबा को मुँह में आवाज़ दिया, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता है।
अच्छा सर, आपने लालू जी के भी बारे में अच्छा बात बोला। आप बहुत लोग से मिलते हैं सर, कटिहार में आम लोगों से भी मिलते हैं, युवा से भी मिलते हैं, कटिहार नहीं पूरे कटिहार में जहाँ भी प्रखंड है, जितने भी प्रखंड हैं, हर जगह सर आपका नाम गूंजता है। मैं सर्वे कर चुका हूँ, आपका नाम जो है हर जुबान पे लोगों का रहता है सर, सभी लोग से मिलते हैं। जाहिर सी बात है आप पे लोग बोलते ही हैं कटिहार में ये विकास हुआ है, ये हुआ है, ये नहीं हुआ। आप कैसे देख, क्या देखते हैं सर कटिहार में क्या कुछ विकास हुआ है? कटिहार में सर हमारा जूट मिल बंद पड़ा हुआ है, कटिहार का जो कल खाना है। कुछ लोग कहते हैं जरा संजय सिंह सर से बात कीजिएगा कि कटिहार का विकास क्या कुछ हुआ है। मोदी जी ने तो बोला बोले कि हमने डबल इंजन की सरकार बहुत तीव्र गति से विकास है। क्या हमारे कटिहार का क्या विकास हुआ है सर?
देखिए, पहली नंबर बात की कटिहार का जूट मिल कब बंद हुआ, इसको आप जानकारी लीजिए।
जी।
कटिहार की जूट मिल को कब बेचा गया, इस भी से जानकारी लीजिए।
जी।
ये लोग कहते हैं कि मोदी जी ने ये बेच दिया, वो बेच दिया। हम मोदी जी के बारे में क्यों आप देखिए, लेकिन आपसे तो हम बस यही कहना चाह रहे हैं कि आप पता कर लीजिए, आप मीडिया के भाई हैं, आप पता कीजिए कि जो कटिहार का जूट मिल किसने बेचा और कटिहार की जूट मिल ने किसने बंद करवाया।
हाँ विपक्ष कहते हैं रेल बेच दिया, सब बेच दिया, बीएसएनएल बेच दिया। जी।
आप बताइए कि एक शासन में यहाँ पर एक जो है टीवी सेंटर बना था और बना, उस टीवी टावर को किसके शासन में बंद हुआ?
हाँ टीवी टावर।
वो बंद पड़ा हुआ था। आज जो है यहाँ के स्थानीय विधायक को मैं धन्यवाद देता हूँ, उनके अथक प्रयास से स्थानीय विधायक श्री तारकेश्वर जी पूर्व मुख्यमंत्री जो है, जो यहाँ से टीवी सेंटर को स्थानांतरित किया जा रहा था, जो लोकल जो चैनल चलता है उससे जो है उसको करने के लिए उन्होंने एक अथक प्रयास किया और आज वहाँ यहाँ पर वो रह गया, नहीं तो यहाँ से उठकर जा रहा था। यहाँ पर आप कह रहे हैं कि कटिहार का विकास, कटिहार का विकास अभी तो रास्ते पे चल रहे हैं हम लोग। कटिहार के विकास हम लोग बीस साल पहले भी चलते थे इस रास्ते पर और हम लोग उसके विकास को देखते थे। आवाज़ देना, देखिए समुचित विकास का मतलब हुआ कि लोगों को जुबान के साथ साथ उनके अस्थायी समाधान को भी आप देखें। लेकिन एक पहले होता था कि आप देखते थे कि चिप्पी साटा जाता था पिच का रोड पर, और जैसे एक बार गाड़ी चली दूसरे तरफ से वो चिप्पी जो है वो उखड़ जाता था।
जी।
आज जहाँ रोड बनता है आप उस रोड पर पाँच साल चलेंगे तभी वो रोड टूटेगा नहीं। तो अभी ये जो गुणवत्ता इस सरकार ने जो रखी है, इसका कोई जोर नहीं है, कोई सानी नहीं है। और जहाँ तक नीतीश जी का जो काम है, देखिए उम्र तो हुआ उनका, हम लोग उससे नज़रअंदाज नहीं करते हैं, वो भी थके थके तो लगते ही हैं, लेकिन अब भी जो देखिए अगर जिस दिन नीतीश जी की राजनीति बिहार की राजनीति से ख़त्म होगी, आप मान के चलिए कि बिहार फिर उस रथ रथ पे चढ़ जाएगा कि जहाँ वो जाता है वो घाट की तरफ।
यही ना कटिहार में विकास हुआ है, यही ना कहते हैं।
कटिहार कटिहार का समुचित विकास हुआ है, आप चारों तरफ से देख लीजिए। चाहे
अच्छा, पहले जो कटिहार में पानी लग जाता था सर, कौन ये सारा काम पे क्या कुछ काम हो रहा है इस पे बताइएगा।
एकदम बिल्कुल डिप्टी सीएम साहब ने हमको लगता है कि कई हज़ार करोड़ का वो एस्टिमेट जो है पूर्व डिप्टी सीएम जो तत्कालीन डिप्टी सीएम कई बार जो है वो अथक प्रयास किए और अथक प्रयास करने के अपने कार्यकाल के दरमियान में देखिए वो हट गए और उस लेकिन जब उनका कार्यकाल का जो आप जब आकलन करेंगे तो आने वाले दिनों में करेंगे आप आकलन, क्योंकि वो जो लाए प्रोजेक्ट कटिहार में वो ड्रेनेज सिस्टम का उस रास्ते का जब वो पूरा बनकर तैयार हो जाएगा तो एकदम आपको कटिहार दुल्हन की तरह दिखेगी।
हाँ। अंत अंतिम सवाल है सर, कटिहार नगर निगम में देख रहे हैं और उसका काम के बारे में थोड़ा सा चर्चा करेंगे आपसे।
आप
कटिहार एमएलसी हैं अशोक अग्रवाल जी और उसकी पत्नी है उषा अग्रवाल जी, मेयर हैं। क्या कुछ लग रहा है सर, काम कुछ हो रहा है? थोड़ा इस पर बताइए सर।
नहीं नहीं, बिल्कुल, जो देखिए अशोक अग्रवाल को विकास के रूप में जाना जाता है, इसमें कहीं दो मत नहीं है। अशोक अग्रवाल जी के बारे में भी लोग जो है विकास पुरुष के नाम पर कटिहार की धरती पर जानते हैं लोग और मददगार के रूप में जानते हैं। तो हमारे साथ में हमारे मित्र जो हैं निगम पार्षद बैठे हैं और इन लोगों ने बहुत मेहनत की। ये लोग भी जहाँ कमी बेसी होता है तो वो एकदम एकदम चट्टान की तरह खड़ा होते हैं और विरोध करते हैं, पुरजोर विरोध करते हैं। लेकिन निगम का भी काम समुचित रूप से हो रहा है और होता ही रहेगा। जहाँ जहाँ कमी है, मीडिया भाइयों से आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप लोग उस कमी को उठाइए और मेयर तक पहुंचाइए, एमएलसी साहब तक पहुंचाइए, हमारे निगम पार्षदों को पहुंचाइए और जहाँ कमी होगा तो ये लोग भी ज़ोर शोर से उस पर ही करेंगे। कोई निगम पार्षद कमज़ोर नहीं है, सभी मजबूत निगम पार्षद है और मेयर भी मजबूत है और इनकी इच्छा शक्ति भी मजबूत है। काम करने की तमन्ना इन लोगों के मन में, दिल में कुट कुट कर भरा हुआ है और निश्चित रूप से कटिहार का विकास जो है, आप देखिएगा कि आने वाले कुछ दिनों में आप जो है 2025 में वो कटिहार कटिहार दिखेगा कि इंदौर जो आप जानते हैं कि सबसे बढ़िया निगम माना जाता है हिंदुस्तान के अंदर में, तो ये सपना सभी लोगों का है। हम लोग भी पार्ट एंड पार्सल निगम के हैं, तो हम लोग भी उस सपना को साकार करने में लगे हुए हैं कि कटिहार निगम जो है वो एकदम इंदौर निगम की तरह हिंदुस्तान के पटल पर आवे और समुचित विकास हो।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। ये थे हमारे।